G I T की स्मार्ट क्लास में आप सभी का स्वागत है। और ms excel की इस क्लास में आज हम लोग पढ़ेंगे डेटेड फंक्शन के बारे में। देखिए, डेटेड फंक्शन के बारे में हम बात करें तो इस फंक्शन का ms excel software में बहुत ही ज्यादा प्रयोग किया जाता है, ये जांच करने के लिए कि आज का डे कौन सा है या आज का डेट कौन सा है, या आपको ये जांच करना हो कि मंथ क्या है, ईयर क्या है, तो इसके लिए बहुत ज्यादा मात्रा में हम जो है डेटेड फंक्शन का प्रयोग excel में करते हैं। और इसमें आज की क्लास में हम ये भी निकालना सीखेंगे कि अगर किसी एम्प्लॉय का एक मतलब जैसे मान के चलिए कि अगर उसका डेट ऑफ बर्थ हमको पता हो गया तो वो कितने साल का हुआ या कितने मंथ का हुआ या कितने दिन का हुआ, इसको भी निकालना आज हम लोग excel की क्लास में सीखेंगे। इस फार्मूले को हम सॉल्व करेंगे, लेकिन इसके पहले ये जरूरी है कि हम ये जरूर जांच करेंगे कि हमारे सिस्टम का डेट एंड टाइम क्या है, क्योंकि अगर अपने सिस्टम का डेट एंड टाइम सही नहीं होगा तो फिर ये फार्मूला हमारा क्या होगा, गलत आएगा। इसके लिए सबसे पहले अपनी डेट एंड टाइम को हम चेक करेंगे, तो डेट एंड टाइम हमारा सही है कि नहीं है। अगर गलत होगा तो कहाँ से सही करेंगे? जैसे मान के चलिए कि आप जिस सिस्टम पे लाइव करने गए वो सिस्टम का डेट एंड टाइम गलत है, उसको कैसे सही करेंगे? कहाँ पे जाएंगे? बस यहीं पे सर्च बटन पे आ जाएंगे, ठीक है, और यहाँ पे सर्च करेंगे कंट्रोल। जैसे ही कंट्रोल ओपन करेंगे यहीं पे एक ऑप्शन हमको मिलेगा डेट एंड टाइम, ठीक है। यहां से जाकर के अपनी डेट एंड टाइम को हम यहाँ से सही कर पाएंगे, ठीक है। क्योंकि अगर अपने सिस्टम का डेट एंड टाइम सही नहीं होगा तब तक ये फार्मूले को हम सॉल्व करेंगे, लेकिन रिजल्ट क्या होगा, गलत आएगा। तो वही आज की क्लास में हमको निकालना सीखना है डेट एंड टाइम के माध्यम से कि आज का डेट क्या है और टाइमिंग क्या है, प्लस डे क्या है, प्लस मंथ क्या है और प्लस ईयर क्या है। तो जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है टुडे, टुडे का मतलब क्या होता है, आज। आज कौन सा डेट है, कैसे निकालेंगे? इसके लिए जो फार्मूला है सबसे पहले इक्वल करेंगे और यहाँ पे लिखेंगे टुडे और ब्रैकेट ओपन और क्लोज करके एंटर करेंगे तो आज का डेट आ जाएगा। देखिए सही है ना, छह एक दो हजार चौबीस। अब आपसे ये कह दिया जाए कि डेट के साथ साथ आप टाइम भी हमको मतलब निकाल करके दिखाइए, तो इसके लिए जो फार्मूला होता है सबसे पहले इक्वल करेंगे और यहाँ पे लिखेंगे नाउ और ब्रैकेट ओपन और क्लोज करके एंटर करेंगे तो डेट के साथ टाइम भी आ जाएगा। देखिए ठीक है। अब यहाँ पे आपको निकालना हो कि आज कौन सा डे है, आज कौन सा डे है, तो इसके लिए भी फार्मूला लगेगा। आज का डे निकालने के लिए आज कौन सा डे है, सैटरडे है ना, तो इक्वल करेंगे यहाँ पे और यहाँ पे सबसे पहले लिखेंगे क्या, टी ई एक्स टी और ब्रैकेट ओपन करेंगे, और चूंकि जो निकालेंगे हम डेटा ये करंट डेट से ही निकालेंगे ना, तो इसमें हम टुडे को सिलेक्शन करेंगे और नीचे कॉमा करेंगे। और मैंने आपको ये चीज बार बार बताया है कि क्राइटेरिया को हमेशा डॉटेड कामा के अंतर्गत रखा जाता है, इसलिए डॉटेड कामा में फोर टाइम डी लिखेंगे क्योंकि हमको डेट डे निकालना है। चार बार क्या लिखेंगे, डी लिखेंगे। और ब्रैकेट यहाँ से क्लोज करने से पहले डॉटेड कामा क्लोज और ब्रैकेट क्लोज करके हम एंटर करेंगे तो आज का डेट आ, डे आ जाएगा। सही है?
डेट आज का डेट नहीं लिखा तो।
आज का डेट नहीं निकलेगा तो कैसे होगा, डेट तो लिखना पड़ेगा ना, तभी तो हम सिलेक्शन करेंगे। अब चलिए आपको ये निकालना हो कि ये मंथ कौन सा है, तो जनवरी मंथ है। इसको निकालने के लिए सबसे पहले इक्वल और यहाँ पे लिखेंगे क्या, टी ई एक्स टी और ब्रैकेट ओपन करेंगे, टू डे को सिलेक्शन करेंगे, नीचे कॉमा करेंगे, इसके बाद से four time four time हम लिखेंगे तभी मंथ आएगा। ये फार्मूला है, ठीक है। ईयर आपको निकालना हो तो ईयर दो हज़ार चौबीस चल रहा है ना, इक्वल करेंगे टी ई एक्स टी और ब्रैकेट ओपन करेंगे, सबसे पहले टुडे को सिलेक्शन करेंगे, नीचे कॉमा करेंगे, इसके बाद से four time dotted comma close bracket close करके एंटर कर देंगे दो हज़ार चौबीस। कोई दिक्कत? अब चलिए अगर मान के चलिए कि जैसे कोई डेट ऑफ बर्थ बताइए अपना, हाँ तीन जनवरी दो हजार तीन जनवरी दो हजार तीन से हम पता करेंगे कि आज ये कितने दिन के हो गए, कितने दिन के हो गए। तो दिन तो बहुत कम ही लोग पूछते हैं, सबसे ज्यादा ईयर पूछा जाता है कि कै साल के आप हुए, ठीक है ना। इसको निकालने के लिए देखिए सबसे पहले इक्वल करेंगे और यहाँ पे कंपेरिजन की बात आ रही है, मतलब पुराने डेट से हम नए डेट में क्या करेंगे, कंपेरिजन करेंगे, तुलना करेंगे। तो इक्वल करेंगे और यहाँ पे लिखेंगे डेटेड if और ब्रैकेट ओपन कर देंगे। इफ क्यों लिखा गया, दो डेट लिखा हुआ, एक डेट ऑफ बर्थ और एक आपका करंट डेट। क्योंकि डेट ऑफ बर्थ से कंपेरिजन करेंगे आज के डेट में तभी तो पता चलेगा। तो यहाँ पे ब्रैकेट ओपन करेंगे और यहाँ पे सबसे पहले टू मतलब डेट ऑफ बर्थ को सिलेक्शन करेंगे और नीचे कॉमा करेंगे, इसके बाद से करंट डेट हम सिलेक्शन करेंगे, नीचे कॉमा करेंगे, इसके बाद से सिंगल टाइम, जब कंपेरिजन की बात आएगा तो सिंगल टाइम डी और जब करंट की बात आएगा तो फोर टाइम डी एंटर कर देंगे। सात हजार छह सौ तिहत्तर दिन के हो गई। इसी को अगर हम मंथ में पूछे तो मंथ में कितने दिन के हो गए, इसको मंथ में कैलकुलेशन करना पड़ेगा ना। हाँ डी के जगह पे बस एम हो जाएगा। सबसे पहले इक्वल करेंगे और यहाँ पे लिखेंगे डेटेड if और ब्रैकेट ओपन करेंगे, और ब्रैकेट ओपन करेंगे, इसमें सबसे पहले ओल्ड डेट को सिलेक्शन करेंगे और नीचे कॉमा करेंगे, इसके बाद से करंट डेट ले लेंगे, पुनः नीचे कॉमा करेंगे और सिंगल टाइम यम लिख लेंगे बस, और ब्रैकेट क्लोज करके एंटर कर देंगे बस। देखिए दो सौ बावन महीना। अब कोई मतलब ये कोई कहे कि दो सौ बावन महीने को साल में आप बताइए, तो साल में हम कैसे चेंज करेंगे इसको? अरे बारह महीना बराबर एक साल, तो ऐसे निकालिए आप, टाइम लगेगा निकालने में ना, लेकिन एक फार्मूला है, सबसे पहले इक्वल और यहाँ पे लिखिएगा डेटेड if और ब्रैकेट ओपन करिएगा। सबसे पहले ओल्ड डेट को सिलेक्शन करेंगे, नीचे कॉमा करेंगे, इसके बाद से करंट डेट, पुनः नीचे कॉमा करेंगे, इसके बाद से वाई, बस एंटर बटन प्रेस करिए। सही है कि गलत है? अब ये कोई पूछने वाला पूछेगा कि आप कितने साल के हो गए तो बता सकते हैं कई साल के हो गए। कोई ये पूछेगा कि कितने महीने के हो गए तो बता सकते हैं दो दो सौ बावन महीने का, या कितने दिन के हो गए तो सात हजार छह सौ तिहत्तर दिन के हो गए। अब ये मत बता दीजिएगा कि इक्कीस साल दो सौ बावन महीना सात हजार छह सौ तिहत्तर दिन के हो गए, ठीक है। इसमें से कोई एक ही बताएंगे ना, या तो आप मतलब डे बताइए, या तो आप मंथ बताइए, नहीं तो आप ईयर बताइए।
घंटा निकालना।
ये समझिए, केवल आप ईयर में निकाल सकते हैं, मंथ में निकाल सकते हैं, डे में निकाल सकते हैं, लेकिन तीनों को जोड़ के मत बोलिएगा, नहीं तो तीन पीढ़ी के बराबर हो जाएंगे आप। इसलिए कोई एक ही बोलिएगा कि हम इक्कीस साल के हो गए, इक्कीस ईयर के हो गए।
सर एक बार आप वीडियो बनवाए थे शॉर्टकट वाला, इसी का डेट टाइम निकालने के लिए फॉर्मूला नहीं बताया।
हाँ, फार्मूला बिल्कुल बताया गया होगा,
नहीं, कंट्रोल कर
फार्मूला ही होता है, टू डेज से होता है, वो एमएस वर्ड में होगा, वो एमएस वर्ड में होगा, excel में नहीं होगा।
एक बार बताइए।
ये हो जाएगा ना, किसी को कोई दिक्कत? चलिए फार्मूला लिख लीजिए।
तो बताइए।